दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। ये देखिए बॉम्बे का मीरा रोड, आठ रोहिंग्या पकड़े गए जो बगैर पासपोर्ट, बगैर वीसा, बगैर किसी आधार कार्ड, बगैर उसके रह रहे थे और अनैतिक गतिविधियों में भी शामिल थे। इसकी जांच हो रही, संभावना ये है। आप ताजुब देखिए, ये जो आठ लोग हैं ये म्यांमार से आए, बांग्लादेश क्रॉस किए, बांग्लादेश क्रॉस करके भारत आए। इनको स्पेशली ढकेला गया वहाँ से और ये आराम से बॉम्बे के मीरा रोड पे रह रहे थे। मीरा रोड पे आजकल बवाल ही हो रहे हैं, हर जगह क्राइम इतना ज़्यादा हो गया है, ज़बरदस्त कन्वर्जन, ज़बरदस्त वहाँ पर लोगों पे हमले, वसूली और क्राइम का आप समझ लीजिए महाराष्ट्र में सबसे बड़ा एरिया बन गया है। अब देखिए जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनको मैं बतला दूं, ये इन सब का सरगना है, ये इन सब का सरगना है जिसका नाम मोहम्मद जौहर है। मोहम्मद जौहर ये सबका सरगना, ये म्यांमार का रहने वाला है, बर्मा म्यांमार का। दूसरे ये इमाम हुसैन हैं, इमाम हुसैन ये भी म्यांमार और बर्मा के रहने वाले हैं। तीसरे ये आमिर हुसैन हैं, बयालीस वर्षीय आमिर हुसैन, ये बांग्लादेश भी गया है, म्यांमार भी गया है और भारत में तमाम स्थानों पे रहा है, तमाम स्थानों पर और संवेदनशील स्थानों पे रहा है। बॉम्बे के ऐसे संवेदनशील स्थानों पे इसकी गतिविधियां रही हैं। अब ये देखिए, ये मोहम्मद नरूल हैं, मोहम्मद नरूल अमीन अली, मोहम्मद नरूल अमीन अली, इनका भी यही है कि ये बॉम्बे के अलावा और जगह भी रहे हैं। सबसे बड़ी बड़ी बात यह है कि ऐसे संवेदनशील स्थानों में ये लोग रहे हैं, इन्होंने निवास बनाया। दूसरा, कोस्टल एरिया पे ये लोग मछली के लिए कार्य करते थे, हकीकत मछली की नहीं, इनकी गतिविधियाँ और थी। और ये जो है इन इन सब के मास्टरमाइंड हैं मिस्टर जौहर और मिस्टर जौहर कमाल हुसैन। अब इन लोगों ने यह भी स्वीकार किया है कि जम्मू कश्मीर के में इनका परिवार रहता है। अब देख लिए जम्मू कश्मीर, कश्मीर जैसा संवेदनशील एरिया पे इनका परिवार रह रहा, कितने आराम से रह रहे हैं ये लोग। और जो भारत के मूल निवासी है आज वो नहीं रह पा रहे, वो कमा नहीं पा रहे, खा नहीं पा रहे हैं, खाने के लिए नहीं, रहने के लिए इनके पास ज़बरदस्त ठिकाने हैं। और एक प्रदेश नहीं, कई प्रदेशों तक इनका इनका व्यापार फैला हुआ है, इनके लोग फैले हुए हैं और आज भी इनके रोहिंग्या वहाँ से बर्मा से म्यांमार से संबंध है, बांग्लादेशियों से संबंध है। अब देखिए मीरा रोड मुंबई में धारा प्रवाह ये लोग हिंदी बोलते हैं और जम्मू कश्मीर में अपना परिवार होने का तो दावा करने वाले ही हैं। आठों अवैध रोहिंग्या जो वहाँ के निवासी है बर्मा के, बर्मा म्यांमार के, और ये उत्तान के तट कोस्टल इलाके में इनको गिरफ्तार किया गया। ये सभी अवैध प्रवासी हैं जो रोहिंग्या अल्पसंख्यक हैं, रो, रोहिंग्या और म्यांमार के हैं, और खुद को अपने को शरणार्थी होने का दावा कर रहे थे। ताजुब यह है कि मानवाधिकार का ये फ़ायदा उठाना चाह रहे थे और शरणार्थी इनके फेवर में भी काफ़ी लोग आए, परंतु जब ये पुलिस ने वहाँ पर जब शो किया कि ये लोग वहाँ के हैं, बाकायदे प्रूफ दिया, दूतावास में इंफॉर्मेशन ली गई, भारतीय दूतावास जो म्यांमार का दूतावास है भारत में, वहाँ दिल्ली से पूछा गया। जब इनके खिलाफ सबूत मिल गए तब उनकी पैरवी करने वाले मीरा रोड के कुछ क्रिमिनल्स, कुछ नेता और कुछ इंडी गठबंधन के नेता तब खामोश हुए। इन लोगों ने यह भी बताया कि मछली पकड़ने वाली नौकाओं पर सहायक के रूप में काम की तलाश में तटीय क्षेत्र की यात्रा पर आए थे, जिसके बाद पुलिस ने अप्रवासियों बारे के जानकारी के लिए नई दिल्ली में म्यांमार दूतावास से संपर्क किया। उन्होंने यह भी दावा किया कि उनका परिवार जम्मू कश्मीर में। ताजुब ये देखिए कि इन लोगों को इतना पढ़ाया गया है, इतना इनको माइंड में फीड कर दिया गया है कि ये लोग मानवाधिकार की बात करते हैं और कहते हैं शरणार्थी हैं हम। जब इनकी पकड़ हो गई, पूरी पहचान क्लियर हो गई, तो बोले हम शरणार्थी, ये कह के बचने की कोशिश की। अब देखिए 29 फरवरी को मीरा भाईंदर रोड में पुलिस ने भाईंदर के पास उत्तान के तटीय इलाकों पे जब इन आठ रोहिंग्याओं को को म्यांमार के निवासियों को पकड़ा, गिरफ्तार किया, जो मूल रूप से वहाँ के रहने वाले हैं, वहाँ से भी कंफर्म हो गया, म्यांमार से भी कंफर्म हो गया। उसके पहले, उसके बाद तक ये लोग पुलिस को गुमराह करते रहे। जब सारे प्रूफ मिल गए, इनका वहाँ का ठिकाना मिल गया, जम्मू कश्मीर में इनके परिवार का मिल गया, तब इन लोगों ने थोड़ा सा सरेंडर किया। तब आरोपी आरोप मूल रूप से म्यांमार के आठों आरोपी व्यक्तियों ने देश में अवैध रूप से प्रवेश करने के लिए विदेशी अधिनियम के साथ भारत के पासपोर्ट प्रवेश नियमों के तहत आरोप लगाए गए हैं। रिपोर्ट के अनुसार आरोपी व्यक्तियों की पहचान इमाम हुसैन अब्दुल काशिम 25 वर्षीय, मोहम्मद जौहर नूर मोहम्मद thirty nine years, Amir Hussain Asad Ali forty two years, Ali Hussain Abdul Sobi forty nine year, Nurul Amin Yusuf Ali fifty two years के रूप में की गई है। कमाल हुसैन नूर कमाल thirty five year, Mohammad Zakir Hussain Abu Alam और अबू आलम थर्टी ईयर्स और हामिद हुसैन अली अकबर फिफ्टी फाइव ईयर्स। अब आपको बता रहा हूँ, इसके अलावा तमाम लोगों के बारे में पता चल रहा है कि वहाँ तमाम रोहिंग्या के लोग रह रहे हैं। आप ताजुब की बात ये देखिए कि तीन कंट्रियाँ क्रॉस करके आ गए, बांग्लादेश क्रॉस किया कुछ। इसमें आपको बताना है कि लोगों से और जानकारी मिली है कि जम्मू कश्मीर में है कुछ लोग ये पाकिस्तान से भी ढकेले जा रहे हैं भारत की ओर, और कुछ बांग्लादेश के रास्ते से भेजे जा रहे हैं। जानबूझ के योजनाबद्ध तरीके से पाकिस्तान, बांग्लादेश और वहाँ के म्यांमार के लोग इस इस योजनाबद्ध तरीके से से ये भारत में अप्रवासी लोगों को, बाहर के लोगों को बसा रहे हैं, जो शरारती अपने को कहते हैं, जबकि यहाँ की कानून व्यवस्था बिगाड़ रहे हैं, यहाँ की ज़मीनों पे कब्जा कर रहे हैं, जराइम पेशे से ये लोग लिप्त हैं। आपको बता रहे हैं, सब इंस्पेक्टर कुणाल कूड़ेवाद जी ने एंटी टेररिस्ट सेल के तहत उत्तान कोस्टल थाने के में इनको लोगों को पकड़ा, और जब पकड़ा, इसके पहले भी लोगों को पकड़ने की कोशिश की तो ये लोग छिप गए और बच गए, भाग लिए। परंतु पुलिस की इतनी ज़बरदस्त वो थी कि ये लोग बच नहीं पाए। परंतु रिपोर्टों के अनुसार पुलिस के इंस्पेक्टर क्राइम ऋषिकेश पा, पावल की देखरेख में उत्तम तटीय पुलिस स्टेशन के आतंकवाद रोधी सेल एटीसी से पुलिस के उपरीक्षक कुणाल कुरेश कुड़ेवाट के नेतृत्व में एक टीम को एक गुप्त सूचना मिली। बताया जाता है कि उसी के आधार पर टीम ने आठ अवैध अप्रवासियों को गिरफ्तार गिरफ्तार करने के लिए इलाके में तलाशी अभियान चलाया है। कथित तौर पे आठों को चौक गांव में मछली पकड़ने के घाट पर गिरफ्तार किया गया है, क्योंकि उन्होंने सोमवार को 26 फरवरी को पुलिस टीम को चकमा देने का प्रयास किया था। ताजुब ये देखिए, चकमा देने के साथ इनको लोग सपोर्ट कर रहे थे मीरा रोड के। आज मीरा रोड की ये पोजीशन है कि क्रिमिनल्स वहाँ पे इतने ज़्यादा छाए हुए हैं, सब तरफ वहाँ पे क्राइम का बिल्कुल बोलबाला हो गया। अब देखिए, ये मीरा रोड का इलाका है, ये मीरा रोड का इलाका है। यहाँ को आपको बता रहे हैं, यहाँ क्राइम इस कदर हो गया है। अभी जून 2023 में मीरा रोड पे सोसाइटी पे रहने वाले लोग खुलेआम जानवरों का स्लाटर कर रहे थे। ऐसे जानवरों का कर रहे थे जो आपत्तिजनक थे, उनका स्लाटर कर रहे थे। जब स्लाटर पे वहाँ के लोगों ने, चूँकि सोसाइटी का नियम है खुलेआम घर के बाहर नहीं कर सकते, आप घर के अंदर कुछ भी कीजिए, तो उन्होंने खुलेआम सामूहिक रूप से जून 2023 को स्लाटर जब किया तो वहाँ पे विरोध हुआ और उन्हीं के समाज के लोगों ने भी विरोध किया कि आप ऐसा मत कीजिए, तो उनसे झगड़ा कर गए, उसमें काफ़ी बवाल किया, काफ़ी बवाल किया। ये जून 2023 की घटना है। अभी की घटना आपको अभी थोड़े जनवरी 2024 को जब मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी अयोध्या में, उस समय भी योजनाबद्ध तरीके से एक जुलूस कुछ लोगों का भगवा झंडे के साथ राम मंदिर समर्थकों का जब बॉम्बे से निकला तो उस पर बहुत भयंकर अटैक किया, महिलाओं को पीटा, महिलाओं हथियारों का वहाँ प्रदर्शन किया। अगर ये देखिए, आप देख रहे हैं, ये ये भगवा झंडा है और ये हनुमान जी की फ़ोटो है, इन सबको उन लोगों ने कुरेचा और महिला को बुरी तरह से मारा। ये आप देखिए, महिला को उसमें महिला के ब्लड बह रहा है और काफ़ी लोगों को मारा। अगर ये लोग कार खोल के बाहर आ जाते तो काफ़ी लोगों के मर्डर हो जाते, काफ़ी लोग। ये देखिए गाड़ी आप समझ लीजिए। दूसरी आपको बताना है, मीरा रोड की ये स्थित है, उसमें बैरिकेडिंग इन लोगों ने लगा रखी है और अंदर जाने पे पैसा पड़ता, आप समझ लीजिए। कई चीज़ें ऐसी हैं जो स्मगलिंग का माल वहाँ पे खुलेआम बिकता है, खुलेआम बिकता है। इधर आपको बता रहे हैं कि पंद्रह पंद्रह फोर्सफुल कन्वर्जन का भी यहाँ पे उसके रिपोर्टें हुई, पंद्रह फोर्सफुल कन्वर्जन का। इसके अलावा लव जिहाद के काफ़ी मामले हुए और यहाँ लेडीज़ को हैरेसमेंट इस एरिए में अधिकतर हो जाता है, कोई भी लेडीज़ अगर इधर से निकलती। ये देखिए, इन लोगों द्वारा आगजनी की गई, इन लोगों के द्वारा आगजनी की गई। बाद में जब बुलडोजर एक्शन हुआ है तब ये लोग खामोश हुए हैं, जब बुलडोजर एक्शन हुआ। अब सबसे बड़ी समस्या ये है कि भारत जैसे देश में भारत के लोगों को कहीं दूसरी जगह बसने को नहीं मिलता है। यहाँ पर बांग्लादेश रोहिंग्या के लोग आज ये पोजीशन हो गई कि आपको बताना है, बंगाल में वो बहुमत में हो गए, आसाम में वो बहुमत में है, त्रिपुरा में, मिजोरम में, नागालैंड में, अरुणाचल में, इन जगह ये बहुमत में आप समझ लीजिए। बिहार के लगभग पाँच ज़िले सीमांचल में बांग्लादेशी रोहिंग्या के लोग बहुमत में हैं बिहार के। दूसरा उड़ीसा में भी अच्छी तादाद में है, उड़ीसा में भी, delhi में, बम्बई में, जम्मू कश्मीर में। आप ये देख लीजिए कि तीन देश क्रॉस करके ये आ गए, परंतु इनकी हिम्मत वहीं से चाइना जाने की नहीं है। ये अनंतनाग में हैं, कश्मीर में, और सब जगह है, मगर वहाँ से चाइना जाने की हिम्मत नहीं होती है या पाकिस्तान में जाने की नहीं। भारत ही इनका सराय बन गया, इनका मकान, इनका घर, इनको धंधा, सब कुछ फ्री में ज़मीन मिल गई। ये देश का दुर्भाग्य है, लोगों को जागरूक होना चाहिए। देखिएगा 2024 में यही मुद्दा होगा, इसीलिए यूसीसी और सीए बिल की बात हुई है। और आप देखिए 2024 में सीमांत एरियो में जहाँ जहाँ इनका कब्जा है, शायद वहाँ की सरकारें अब जो आए वो सोचे, ख़ास तौर से इनमें सबसे ज़्यादा नेताओं का हाथ है। बंगला, बंगाल में ममता बनर्जी सबसे बड़ी इनकी पैरोकार हैं, इनको बैक करने वाली तमाम ऐसे india गठबंधन के चीफ मिनिस्टर हैं जो इनको खुल के संरक्षण देते रहे। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।